हड़हा सराय स्थित एक जर्जर मकान को लेकर विवाद का मामला सामने आया। varanasi के हड़हा सराय क्षेत्र में एक मकान जर्जर स्थिति में है, जिसमें लगभग आधा दर्जन दुकान है। मकान मालिक का नाम एहसानुल हक है। वहीं उनके चाचा व एहसानुल हक ने बताया कि काफी जर्जर स्थिति में ये मकान है। अगर कोई घटना होती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? यदि दुकानदारों को कोई नुकसान होता है तो लोग मकान मालिक को जिम्मेदार ठहराएंगे। सारा कागज अमीनुल हक के पास मौजूद है, लेकिन कुछ लोग बात को तूल देने में लगे हुए हैं। मकान मालिक नियमानुसार बैठकर बात करना चाहते हैं, लेकिन कुछ नेताओं को लेकर विवाद करने का कुछ लोगों ने मन बनाया है। बार बार नोटिस देने के बाद भी परेशान किया जा रहा है।
जर्जर है तो क्या है, किस तरह
मकान जर्जर है। मकान कैसा है कि मकान के तीन चार मालिक हैं।
जी
मेन मालिक इसके रहते हैं गोरखपुर। अमीन भाई ने एक हिस्सा मकान ऊपर ख़रीदा है, एक हिस्सा। तो अब ये कह रहे कि मकान हमने पूरा खरीद लिया है और ये हमको मकान बनवाना है, तो हम लोग का ठीक बनवा लीजिए। जो इसके हिस्सेदार हैं बैठ के आपस में बात कर लीजिए और बात हो जाए तो फिर बनवाइए आप। कल को ये ना हो कि हम दुकानदार हैं, दुकान आपको हम देते बनाने के लिए, आप कोई हिस्सेदार आके स्टे ले ले तो हमारी दुकान तो बंद पड़ी रहेगी ऐसे ही।
कितनी दुकानें हैं इसमें?
इसमें दुकानें हैं पाँच छः है, जिसमें चार दुकान पाँच दुकान सुरेंद्र का नाम है, सुरेंद्र वर्मा के नाम है। एक दुकान गुप्ता जी के नाम है, राजेंद्र गुप्ता, एक दुकान हमारी है।
तो आप लोगों का यही है कि मतलब बैठ करके बात,
बैठ के बात कर ले भाई इज्जत से।
मैं मकान मालिक का चाचा हूं और एहसानुल हक ने इस मकान को लिया। इस मकान में विवाद कोई भी नहीं है और जो दुकानदार हैं वो भी निहायत ही शरीफ लोग हैं और व्यापारी ऐसे भी शरीफ होता है, लेकिन उसमें एकाध दुकानदार ऐसे हैं कि जो विवाद को पैदा कर रहे हैं और उसके सिलसिले में वो डिमांड रखने की कोशिश कर रहे हैं। जो बिचवैया लोग हैं, जैसे जो भी नेता एक हैं राम गोपाल वर्मा साहब, वो भी आए तो उन्होंने अपनी कानूनी बात बताई और अपने हिसाब से वो चलने के लिए कहा। मैंने कहा ऐसा नहीं होगा, जो चीज़ है, जो पेपर है मकान का, वो लोग कहते हैं चार आदमी मकान मालिक है, मैं कहता हूँ मैं अकेले मकान मालिक हूँ। और यदि उन लोग के पास पेपर है तो अभी तक न्याय न्यायपालिका में मेरी नोटिस भी गई, ये लोग को सब किया, अभी तक ये लोग के पास कोई जवाब नहीं है। और रह गया कि मकान नंबर मकान नंबर और मकान मालिक जो भी हैं सामने आए, मेरे पास तो पेपर हर चीज़ का पेपर है, दाखिल खारिज का पेपर है।
क्या मामला है? मकान जर्जर है क्या?
मकान की पोजीशन ये है कि मैंने एक साल पहले नगर निगम में उसको एप्लीकेशन दिया, उस सब का पेपर मेरे पास है। जो पी जो भी पेपर चाहिए वो पेपर मेरे नाम से है, मेरे पास है। मैं ये नहीं चाहता हूँ आज मकान गिर जाए तो कल के दिन हादसा हो जाता है तो उसके जिम्मेदार मकान मालिक होंगे, जो एहसानुल हक ये बगल में खड़े हैं।
तो क्या चाहते हैं?
हम ये चाहते हैं कि दुकानदारों का सम्मान हो, दुकानदार बैठ के थाने में बात करना चाहें थाने में बात कर लें या आपस में बैठ के बात करना चाहे कर लें, लेकिन किसी के मामले में कोई भी नेता या कोई विवाद ऐसा ना पैदा करे जो डिमांड रख के बात करे। हम ये चाहते हैं कि मेरा मकान है, आपकी दुकान है, आपके पास दुकानदार के पास पेपर है, आप तुरंत लेके थाने पे चलिए, मैं उसके साथ हूँ। और यदि कोई मकान अभी गिर जाएगा तो उसके जिम्मेदार मकान मालिक होगा।
क्या मुकदमा वगैरह भी चल रहा है क्या?
कोई मुकदमा नहीं चल रहा है। ये लोग कहते हैं चार लोग मकान मालिक हैं, मैं कहता हूं मैं अकेले मकान मालिक हूं। उसका पेपर मैं कोर्ट में हर जगह ये लोग का खारिज हो गया है और सबका प्रूफ मेरे पास ये पेपर बताएगा।
इस समय किसी का मुकदमा है कि नहीं?
किसी का मुकदमा नहीं चल रहा है। मैंने कैबिनेट दाखिल कर दिया, उसका भी नोटिस इन लोग को भेज दिया, दुकानदारों को मैंने नोटिस भेज दिया, लेकिन अभी तक कोई जवाब नहीं आ रहा है। खाली एक आदमी का जवाब आ रहा है, राम गोपाल वर्मा साहब जो है सब जगह से फोन करवाते हैं। हल्का ये लक्सा के बी जे पी एक नेता है, वो अपने आप को नेता बनाते हैं, बनते हैं और ऊपर से भी फोन करवा देते हैं। ये ऊपर से किसी विधायक से फोन करवा देंगे या इधर करवा देंगे, दबाव।